फिल्म विक्रम को सक्सेस मिलने के बाद साउट की सुपरस्टार एक्टर कमल हासन ने दिया चौकाने वाला बयान। वीडियो जारी कर भाशा विवात पर कह दी बड़ी बात। वेल क्या कहा है साउट के सुपरस्टार ने जानने के लिए देखें फर्स्ट इंडिया फिल्मी की ये रिपोर्ट। आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दे कि इस वीडियो में रहेगा एक सवाल जिसका जवाब देकर आप जिद सकते हैं एक गिफ्ट हैंपर। तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा अब बढ़ते हैं हमारी खबर की तरफ। साउट सूपरस्टार कमल हासन की फिल्म विक्रम बॉक्स ओफिस पर जबरदस्त सावित हो रही है। कमाई के मामले में इस फिल्म ने मेजर और समराट पृत्वी राज को पीछे छोड़ दिया है। और भाशा विवात पर भी हरान कर देने वाला बयान दिया है। क्या कहा है कमल हासन ने आप खुद ही सुनें। से हो उत्तर से या दुनिया के किसी भी कोने से। मैं सभी टेक्निशन्स, सभी कलाकारों, प्रेस, दर्शकों और अन्य सभी को दन्यवाद देता हूं। जिन्होंने विक्रम को एक बड़ी सफलता दिलाए। सिनमा मेरी ऑक्सिजन है, मैं सिनमा को सास लेता हूं और जीता हूं। एक फिल्म सेकड़ों दिमागों और अजारों हाथों से बंती है। लेकिन उस फिल्म का भार गया, आप सभी के द्वारा तै किया जाता है। आज तक आप सभी ने अच्छी फिल्मों को समर्थन किया है। अब आप सब फिर एक बार निश्चे के साथ ये चाप मार देखी। हम अच्छे फिल्मों को हारने नहीं देगे। विक्रम के जीत सिर्फ मेरी जीत नहीं बलकि अच्छी सिज्मा की जीत है। विक्रम को बहुत बड़ा सफलता आप लोगे ने दी है। इसके लिए फिर एक बार आप लोगों को धन्यवाद। राज कमल फिल्म सिंट्रिनाशनल के रूप में आपके प्यार अपेक्षा चाहने वाला आपका अपना मैं। नमस्कार। आपको बता दे कि इससे पहले भी कमल हासन अपने फिल्म विक्रम की प्रमोशन के दौरान साउथ वसेज बॉलिवूड इंडिस्ट्री को लेकर बड़ा बयान दे चुके हैं। अपने इस बयान में कमल हासन ने क्या कहा था उसके बारे में आपको आगे बताएंगे लेकिन उससे पहले जानते हैं हमारा आज का सवाल। तो हमारा सवाल है कि फिल्म सद्मा में कमल हासन के ओपोजिट किस एक्टरस ने काम किया था। आप इस सवाल का जवाब इस वीडियो के comment box में दें और जीते एक gift hamper. अब आप भी सुनें कि South vs Bollywood industry को लेकर कमल ने क्या कहा था? that Tamil films or Malayalam films could not afford a film like that. We just saw them. एक्दू जेकले वस दोबल, anybody could have done it. A Bengali could have done it. All you needed is brains like Mr. K.U. Balachandar. If you had that kind of brain, anybody could have done it. But Mughalya-Azam is not just intelligence, it's guts to make. He's made it for years, decades to make that film. I've seen Sholei, worked with the maker of Sholei. I never thought I would even meet him, but I worked with him. So we do understand and respect. We should respect each other. If you think this film is good, appreciate it. Doesn't matter. Language doesn't matter. Films don't have language. Well, jis tarha se Kamal Hassan ne Vikram ke success ko Bhasha-Vivaad se joda hai, us par aap ki kiya ra hai. हम इस वीडियो के नीचे कमेंट में जरूर बताएं. साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंदाया हो, तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर करें. Entertainment की दुनिया से जुड़े, हर एक लेटिस खबरों से अबडेटेड रने के लिए, First India Filmic को सबस्क्राइब करना नहीं भूलें.